और उन लोगों को जिन्होंने इस राम मंदिर के कारे के लिए अपना जीवन बलदान कर दिया बिलकुल और ये बड़ी बात आप ने कहीं क्योंकि जैसा मैंने जिक्र किया कि कुछ लोग जीवित हैं और कुछ अभागे जो इस इच्छा को लिए हुए ऊपर चले गए लेकिन आपको आमंत्रन तो मिल गया होगा आप जा भी रहे होंगे तो कितने उत्साहित हैं आप और आपका पहुंच जाएंगे जो जीवित नहीं है तो हमें लगता वो अभागे तो नहीं पर वो अद्रश आखों से जरूर देखेंगे वहां समलित रहेंगे दूसरी बात हमको आ इतनी प्रशनता कि बानी ब्यक्त नहीं कर शकती है और निश्यत रूप से भारत में विदेशों में रहने बाले जितने शनातनी है वह उस दिन दीपाबली मनाएंगे चाहे वो भारत में रहते हो या विदेशों पहली बार ऐसा हो रहा है सनायतन ये हिंदू योगों की ये आप राम की बात करते हैं आप सनातन की बात करते हैं धीरेंद्र शास्त्री बाबा बागेश और वाले क्या है आपके राम कैसी है उनकी तस्वीर मर्यादा पुर्शोत्तम है हमारे राम जाती वात से उपर हमारे राम शंपून विश्व की एकता पर भरोशा करते हैं हमारे राम अधर्म के खिलाप बान प्रतंचा पर चड़ाने में बिल्कुल भी सकुचाते नहीं हमारे राम अधर्म करने बालों को ठिकाने लगाने में बिल्कुल भी नहीं सक्षाते हैं, हमारे राम नर होकर के भी बानरों का मान बढ़ाते हैं, हमारे राम जूटे बेर सवरी के खाते हैं, हमारे राम केवट की जो दुनिया को पार करते हैं, वो खुद केवट की नाओ पर चड़कर के गंगा पार होते हैं, यह हमारे प्रभुशी राम है किसी को भी मानो जीवन सीखना है प्रभुशी राम की मर्यादा से सीखना चाहिए यही भारत को विश्व गुरू बनाता है तो हिंदू राष्ट्र की बात आप करते हैं क्या यह भी राम की पक्षदर है और राम की यात्रा का एक परिया है हिंदू राष का मतलब है जातीवाद दूर हूँ जातियां हूँ जाती बाद ना हो." जिए प्रभुषी հाम करके दिखाया, नििस स्वेम चत्री है स्वाये हैं, लिकन सुपट हे हुए भेली के गर जूट्सेंगर वेल खाने lud llam तो आप राम के अपासक नहीं है तो आप राम के विरोधी भी बनने के अधिकारी नहीं है। आप उनका सम्मान नहीं कर सकतें तो आपमान करने का अधिकार आपको किस ने दिया। वो आर यू। आप होते कौन हैं। बस हमारा धे सिद्धांत हिंदु राष्ट की कलपना का यह। तो यह हिंदु राष्ट की कलपना में दूसरे धर्मों के लिए क्या जगे होगी धिरिंदर शास्त्री जी की अगर मैं बात करो। आपको आदर्श के हिसाब से जीना पड़ेगा। आपको अमानवी एकृत से बचना पड़ेगा। आपको पालगर के संतों की नर्दई हत्या करने का अधिकार नहीं होगा। यह हिंदु राष्ट की कलपना है। और अगर बुरई कलपना है और गलत कलपना है। यह गलत संकलप है तो कोई हिंदु साथ ना दे और सही संकलप है। तो जैसे आज राम मंदिर की आत्रा में सबकी आखें डब डबाएं, ऐसे हिंदु राष्ट के लिए और आंके बढ़ें। तो क्या ये मानने कि राम मंदिर बन जाने से हिंदुत्व का सनातन का मिशन पूरा हो जाएगा या कुछ बाकी रह जाएगा। तो मतलब विवाद कभी खात्म नहीं होगा। विवाद नहीं ये तो संबाद का विशय है। पर दूसरे धर्म के लोगों के लिए तो ये उनकी आस्था का विशय है। तो उसे हम किसी की आखों का चस्मा नहीं बदल सकते है। ये उनकी टेंस है। हम उनकी आस्थामने उनके बगवान को तो बुरा कहा नहीं। उनके बगवान के कपड़े उतारे नहीं। हमने उनके बगवान को कभी जो है सबूत मांगा नहीं। उनके भगवान के खिलाब बोले नहीं, उनके भगवान के उपर हनमान जी बैठाए नहीं, हमने तो आपकी आउहे लिए लिए हमारे राम मंदिर के जन्म भूमी पर जहां प्रभुशी राम कई हजार वर्षों से रिगवेद, सबसे प्राचीन वेद है, उस रिगवेद के प अलाम जन्म भूमी को लेकर, तब हमने नहीं कहा, सुप्रीम कोट में माना है, आपका कुश्चन भी लीगली नहीं है, सुप्रीम कोट ने कहा कि वहां राम जी थे, यह सुप्रीम कोट ने कहा है, इसका मतलब इन्होंने अधिपत्त जमाया, इसका मतलब इन्होंने कब जा क यह सिद्ध हो गया कि यह ऐसी जगहों पर कभ जाकिये अब जहां जहां कि यह वहां वह खो देगा लेकिन शास्त्री जा अगर इतिहास को कुरे देंगे तो बहुत सारे घाओं है वह भाव भरेंगे इसलिए तो हम जनम नहीं हमने रिया है वह हिंदू हुए यह तो मतलब रा तो यहां बास्तिविक रूप से अवयद कबजा किया गया उसके लिए भारत में न्याय प्रणाली है उसके लिए भारत में एक विवस्था है शंभीदान है यहां पर जो है जज है मजश्टेड है वकील है वो न्याय करेंगे हम सब अपनी आस्था के सबूत रखेंगे हमारी जो वेदों के सबूत है उनको रखेंगे रामचरत मानस के सबूत रखेंगे और अगर वो सबूत बोलेंगे तो वहां पर बचे राम मंदिर का फैसला आया तो देश के मुसल्मानों ने दिल से स्वागत किया तो क्या अब उनकी भावनाओं का खयाल आगे नहीं रखा जान से लिकिन क्रिया पर प्रतिकिरिया भी ऊश्ची कह रहे हैं कि बाबरी मसजिद को भूलेंगे नहीं दखेंगे somos के विए उनकी अंदर वी बिश्बरा जहरा लोगों को ह्नमान जी ठीक करेंगे आप अपने आश्रम में कार सेवा कर रहे हैं, हम अपने काम में कार सेवा कर रहे हैं, लेकिन क्या अगर हमारी कार सेवा से किसी दूसरे धर्म के लोगों आहत होते हैं, तो क्या उस कार सेवा को हमें सही मानना चाहिए है। आप आप अपने नहीं करें, हम आपके आस्ता के साथ खिलवार नहीं करेंगे, यह भी आपको अधिकार नहीं करेंगे। कि अब बस यहाँ तक हमें रुकना होगा? संसार नहीं रुक रहा, तो ये लखीर से कैसे रूक जायेगा? संसार तो अनवरत बड़ता चला जा रहा है, विज्ञानिक कहते हैं कि ब्राम्हान की पसरता जा रहा है, फैलता जा रहा है, तो ये लकीर हैं तो कभी ये लकीर खेचना हमें तो ये लगेगा कि एक सठता बाली बात है चले वैसी और बर्क शोर मचा रहे हैं समझ में आ रहा है लेकिन कुछ अपने ही धर्म के नीता भी हैं जिनकी तरफ से टिपनी आ रही है आपने भी शबरी के बेर कर दिक्र किया कहा जा रहा है कि मासाहरी थे राम मेरा सवाल ये है कि हर हिंदू की इन्हीं दोगलों को ठीकाने लगाना इसलिए हिंदू राष्ट चाहिए लेकिन हर एक के अपने प्रभू राम की अलग चवी है वो अपने अपने हिसाब से उसको आज़ादी है पर ऐसी चबी नहीं है जैसे वो बता रहे हैं। बगवान राम इतने नगन में ही जितने वो बोल रहे हैं। मर्यादा की पृतीक है। मर्यादा की पृतीक हमारे सास्त्र भेद, पहले पढ़े, जाने, उसमें से उत्तर निकाले। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि खर दूशन सुभाहू मारीच, ये त्रेता युग में ये होते थे, जो विग्न डालते थे शुब कामों में, और अब ये विपक्ष के नेता हैं, क्या तो ये आपको तुलना क्या सही लग रही है? ये तुलना आपको सही लग रही है नेताओं पर हम टिप पनी नहीं काई थे हैं किसी भी नेता को हम किसी तरह जो पर नहीं रखते हैं एक बड़ा सवाल दिग विजसिंग जी ने उठाया कि भी रामलला विराजमान जो कि कोट में रामलला का केस लड़ रहे थे मतलब ये कहा जा रहा था कि खुद स्वैम रामलला विराजमान वहां पहुँच रहे हैं और अपना केस लड़ रहे हैं अब वो रामलला विराजमान की मूर्ती जो है वो बदल के दूसरी मूर्ती रखी जा रही है तो इसको बाबा कैसे लेते है आप मूर्ति बदली जारी है चलिए इनेता को आप छोड़ दीजे ये लेकिन राम्लाला विराजमान के दर्शन मेंने किये है आपने किये है बड़े विग्रह का दर्शन सब को लोग दूर शे कर पाए ज़ादा स्मुधायाना है सालेग राम की सिलाएं पहुंची ही है तो एक शर्व सम्मति से सादू संतों के द्वारा सर्व शम्मति से नर्ने लिया गया कि इतना बड़ा भब मंदर है तो विग्ड है भी सरकार का भब होना चाहिए ताकि सरकार और एक अध्यात में को भाविक दृष्टी भी है ज्याद बड़े वाले ठाकर जी ज्यादा मार नहीं कर रहे तो बड़े वाले राम जी रहेंगे तो सदियों तक कोई आंक उठा के नहीं देखेगा तो मतलब आप यह एक नया नया तरीका है और एक नया भाव है समझने का कि जो छोटे लला थे वह ज्यादा लोग उन पर छोटे ब हनुमान जी है गरुण है मौजूद सिंग है और गज है तो यह पहले गरुण और हनुमान की आदेश लिया जाएगा उनकी इजाजत ली जाएगी और फिर राम मंदिर राम लला के दर्शन होंगे तो आप इंतजार कर रहें बिलकुल बिलकुल यह सास्त्रुक्त पद्धत ए सास्त्री परमप्रा है वहां राम राजा की रूप में लेकर निजो विउर मुरति गरी राम लिल्ला की दर्शन को वर रहेंगे तो बड़ा रख दिया गया लाम लला तो वही रहें दौनों दर्शन होंगे विग्रे व्रा है ताकि दूर से सरकार के दर्शन कर शके और हमने अपना भाव आपको बता दी तो आप पहली बार मंदिर रामंदिर जाएंगे हैं हमारे हिर्दय को बहुत वहां पीड़ा पहुंची थी चार-पाच बार अध्या गए दर्शन हमने सिर्फ जीवन में एक बार किया राम लिला की और जब बहुत पीड़ा हुई मन बह सायद ही कोई ऐसा राम भक्त होगा जिसको पीड़ा देख करके ना होती हो आप तब गए थे जब मस्जिद थी वहां पर या जब मंदिर बनना शुरू है अच्छा अब आप समझ जाओं हम पवित्र मुशे नाम नहीं लेते हैं पर थी वह तो अब आप खोश हैं बहुत ज आप आने वाला है और इंतजार की घडियां खत्म होने वाली है भारत की बारत की दीपावली है 22 जनवरी भारत की दीपावली है और उस दिन हिंदूों को दीपावली मनानी चाहिए घर-घर दीप ज़ना चाहिए अच्छा कुछ लोग ऐसा हो रहा है कि प्रदा ऐसा लग मूर्ती के रूप की बात आगी तमाम विवाद उठाए जा रहे हैं इसको इस पर क्या करेंगे प्रश्ण ऐसे हैं यह ना कभी खत्म जो अधार्मिक लोग हैं जो रामण के खांदान के लोग हैं देखिए जिसकी मती खराब है उसे परमात्मा में पत्थर दिखाई देगा जिसकी मती सुमत ही है उसे पत्थर में परमात्मा दिखाई देता है उनका विचारों का चस्मा डिश्टर्ब है उनमें कुछ ना कुछ भयंकर खोट है रामण के खांदान के विचारे और रामण के खांदान के चुप तो बैठेंगे नहीं तो उन्हें दिक्कत तो है तो राम द्रोह करेंगे, राम द्रोह करेंगे तो कुछ ना कुछ तो बोलेंगे। बहुत प्राचीन सिध्धानत है इस विश्व का, कि एक आदमी ने एक पैंटिंग बनाई और चौराही पर जाकर टांग दी, कि इसमें अगर कोई कमी हो तो वहाँ पर गोला मार्क कर दो। इतन दुनिया का सिध्धानत है, तो यह रामर के खांदान के लोग इस सिध्धानत पर गोला मार्क बालों पर जी रहे हैं, तो इनको तो जीवन भर यह कमियां मिलती रहनी है, और विचारों को मिलनी भी चाहिए, उनका यही जौब है, और आप लोग टीवी वाले भी कैसे उठ उल्टा बोलिंग, तो वो उल्टा बोलती है, ताकि आपके मूँ से उनका नाम लिया जा सके,